Hello friends and my student pharmaceutics के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन में यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia USP के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग USP की हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे कि USP की स्टार्टिंग कब हुई और इसका किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ उसके बारे में बात करेंगे, और लेटेस्ट जो USP हमारी है वो कौन सी है उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर मेहताब सिंह, चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia USP के बारे में बात करते हैं तो इसके पहले के वीडियोस में हम लोगों ने इंडियन फार्माकोपिया के बारे में डिटेल में बात कर लिया है और ब्रिटिश फार्माकोपिया के बारे में डिटेल में बात कर लिया है। तो वो वीडियो अगर आपसे मिस हो गए हैं तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप उनको भी देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia USP के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग USP के फर्स्ट एडिशन के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा फार्माकोपिया ऑफ यूनाइटेड स्टेट है USP है, उसका जो फर्स्ट एडिशन पब्लिश हुआ था वो कब रिलीज़ हुआ था, तो ये 15 दिसंबर 1820 में फर्स्ट टाइम रिलीज़ हुआ था। और किसके द्वारा ये रिलीज़ हुआ था, तो जो था यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपियल कन्वेंशन, उसके द्वारा जो फर्स्ट एडिशन ऑफ ब्रिटिश जो यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia है वो रिलीज़ हुआ था। अब अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो ये जो first edition of United State Pharmacopoeia था वो बेसिकली दोनों लैंग्वेज में था, इंग्लिश की लैंग्वेज में भी था और लैटिन लैंग्वेज, दोनों लैंग्वेज में इसको पब्लिश किया गया था। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो था USP 1900, वो बेसिकली कब पब्लिश हुआ, तो वो 1905 में सिंपली पब्लिश हुआ था। और अगर हम लोग देखें कि इसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड की गई थी, तो इसमें पहली बार जो एवरेज डोज है हमारे ड्रग सब्सटेंस की उसको इंक्लूड किया गया था, अडॉप्ट किया गया था। जो हमारा यहाँ पे है प्योरिटी रूब्रिक, उसको पहली बार इसमें इंक्लूड किया गया था। यहाँ पे जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है उसको एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर की तरह यहाँ इंडिकेट किया गया था। स्पेसिफिक ग्रेविटी सब्सटेंस की स्पेसिफिक ग्रेविटी को कैलकुलेट करने के लिए 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को स्टैंडर्ड टेम्परेचर की तरह यूज़ किया गया था। और इसी में पहली बार जो सॉल्युबिलिटी स्टैंडर्ड है हमारे डोजेस के या हमारे ड्रग सब्सटेंस के एक्सीपिएंट के, उसको यहाँ पे इंक्लूड किया गया था। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जो यूनाइटेड स्टेट एट है, जिसको हम ये जो है यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia 8 है, अगर इसके बारे में बात करते हैं कि ये इसका कौन सा एडिशन है, तो बेसिकली इसका जो, जो USP का नौवां एडिशन है, नाइन्थ एडिशन है, उसका नाम क्या है, USP 8। और यहाँ पे जो 8 है वो इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि ये इसका आठवां रिवीजन है। तो आइए इसको हम लोग आसान तरीके से बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे देखें, ये पेज सही नहीं है, एक और पेज ले लेते हैं। हम्म, तो ये पेज है। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि सबसे पहला जो USP का एडिशन था उसका नाम था USP। उसके बाद में जो दूसरा एडिशन आया वो था USP 1, मतलब कि ये फर्स्ट एडिशन है, ये सेकंड एडिशन है, और ये जो एडिशन था वो था USP, और इसका पहला रिवीजन या दूसरा एडिशन ये कहलाता है। तो दो यहाँ पे जो है, या ये जो पीछे का नंबर है, ये नंबर ऑफ रिवीजन को इंडिकेट करता है, और इसी में जब एक ऐड कर देंगे तो ये वन है, तो इसमें वन और ऐड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा USP 2, या, या हम कह सकते हैं कि ये इसका दूसरा एडिशन है। तो I think so आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, आगे आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होगा। जो USP 8 है इसका क्या मतलब हुआ कि ये इसका, अ, नौवां एडिशन है या आठवां रिवीजन है। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जो USP 9 था वो बेसिकली, अ, इस प्लेस पे उसमें फर्स्ट टाइम बायोलॉजिकल असे को अडॉप्ट किया गया था। साथ साथ में जो बायोलॉजिकल प्रोडक्ट है उनका जो असे है उसको पहली बार USP 9 में अडॉप्ट किया गया था और ये 1910 में पब्लिश हुआ था। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं कि जो यहाँ पे है USP 18 है वो 1970 में यहाँ पब्लिश हुआ था, और इसमें, अ, जो, अ, जो हमारा टैबलेट है उसके लिए एक नया क्वालिटी टेस्ट को इंक्लूड किया गया जो कि डिसोल्यूशन टेस्ट इस, अ, यहाँ पे कहलाता है। तो जो भी हमारी टेबलेट है उसकी क्वालिटी को चेक करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट हम लोग करते हैं जो कि, अ, डिसोल्यूशन टेस्ट कहलाता है। उसको जो USP 18 है या हम कह सकते हैं USP का जो 19वां, अ, जो एडिशन है जो कि 1970 में पब्लिश हुआ था, उसमें पहली बार इस टेस्ट को इंक्लूड किया गया था। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो 1942 से लेकर के 2000 तक जो USP publish हो रही थी वो हर 5 साल के इंटरवल पे हमें पब्लिश होते हुए देखने को प्राप्त हो रही थी। तो अभी तक हम लोगों ने बात किया कि जो USP 18 थी वो बेसिकली 1970 में पब्लिश हुई थी। उसके 5 साल के बाद USP 19 का पब्लिकेशन हुआ जो कि 1975 में पब्लिश हुई, और ये अंतिम USP थी जो कि अकेले पब्लिश हुई थी। उसके बाद में क्या हुआ, जो नेशनल फार्मुलरीज है NF है, वो इसके साथ में ऐड होके पब्लिश होना स्टार्ट हो गई थी। तो अगर हम लोग यहाँ सिंपली बात करते हैं तो जो नेशनल फार्मुलरीज है वो क्या है, तो 1888 में जो अमेरिकन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन है उसने पहली बार जो यहाँ पे था जो है नेशनल फार्मुलरी उसको पब्लिश करने का काम किया था। और उस समय इसका जो टाइटल था वो क्या था, the national formularies of अनऑफिशियल प्रिपरेशन के नाम से ये पब्लिश हुआ करती थी। उसके बाद में इसके टाइटल को 1906 में जो है चेंज किया गया और जब इसको 1906 में जो है चेंज किया गया US food and drug act के थ्रू, जो हमारा यूएसएफडीए एक्ट है उसके थ्रू जब 1906 में इसको चेंज किया गया तो इसका नाम कर दिया गया नेशनल फार्मूलरी। और उसके बाद में ये अभी तक जो नेशनल फार्मूलरी है या एनएफ है उसके नाम से ये पब्लिश हो रहा है। तो अब अगर हम लोग बात करते हैं तो अभी तक हम लोगों ने क्या देखा कि जो हमारा USP 19 है जो कि 1975 में पब्लिश हुआ था तो वो लास्ट इंडिविजुअल USP था, मतलब इसके बाद में जो USP पब्लिश हुआ उसके साथ में जो एनएफ है वो इसके साथ में कंबाइंड हो गया। तो अगर हम लोग देखें तो उन्नीस सौ जो पचहत्तर है उसमें जो USP है यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया है उसने नेशनल फार्मुलरीज को एक्वायर कर लिया, अपने साथ में कंबाइंड एक तरह से कर लिया। और उसके बाद में जितने भी USP पब्लिश हुई वो यहाँ पे USP NF के नाम से पब्लिश होते हुए हमें देखने को प्राप्त हुई और ये हमेशा एक सिंगल वॉल्यूम में पब्लिश होती है। तो अब अगर हम लोग इस प्लेस पे देखते हैं तो जो हमारा USP 20 है जो कि 1980 में पब्लिश हुआ था वो फर्स्ट एक कंबाइंड USP था जो कि NF के साथ में पब्लिश हुआ था। 1975 में जो USP था वो लास्ट इंडिविजुअल था, तो उसके पाँच साल के बाद में 1980 में जब USP का बीसवां एडिशन या जो हमारा इक्कीसवां जो एडिशन है या USP 20 है वो पब्लिश हुआ, उसके साथ में नेशनल फार्मुलरीज यहाँ पे इंक्लूड हो गया। तो इस तरीके से हम यहाँ कह सकते हैं कि 1920 जब फर्स्ट टाइम USP पब्लिश हुई थी, उसके बाद में 1942 तक जो USP पब्लिश होती थी वो हर 10 साल के इंटरवल पे ये यहाँ पे सिंपली पब्लिश होती थी। 1942 से 2000 तक जो USP है वो हर पाँच साल के इंटरवल पे पब्लिश होती थी और 2002 के बाद में जो USP का पब्लिकेशन हुआ वो एनुअली स्टार्ट हो गया, हर साल उसका पब्लिकेशन स्टार्ट हो गया। तो इस तरीके से अगर हम लोग बात करते हैं तो जो 2005 में USP पब्लिश हुई थी वो क्या थी, उसका टाइटल क्या था, USP 28 NF 25। तो इस तरीके से अगर हम लोग बात करते हैं तो करंट हमारी USP कौन सी होगी, तो यहाँ पे हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो USP है उसमें जो नंबर लिखा हुआ है, जैसे ये 28 है तो इसमें जब 5 हम लोग घटा देंगे तो ये हमारा NF 23 हो जाएगा। तो इनके बीच में 5 का हमेशा गैप रहता है। तो इस तरीके से 2005 में जो पब्लिश हुई थी वो थी USP 28। जो हम लोग आगे इसमें जो हर जो हमारी जितनी भी USP पब्लिश हुई थी वो किस किस ईयर में हुई थी उसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। तो इस तरीके से अगर हम लोग बात करें तो जो करंट USP है जो कि हम इस समय है 2023 में, वो उसका टाइटल क्या है, USP 46 NF 41 उसका टाइटल है। और अगर आप एग्ज़ाम में 2024 में जाएंगे और उस समय इसका पब्लिकेशन आ गया तो हम लोग लॉजिकली कह सकते हैं कि उस समय जो USP जो होगी वो क्या होगी, तो जो 2023 में है इन दोनों में एक एक को ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, USP 47 NF 42 2024 में पब्लिश होने वाली यूएसपी होगी। तो आइए अब हम लोग एक एक करके जो यूएसपी पब्लिश हुई थी वो कौन-कौन से ईयर में थी और उसका टाइटल क्या था उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो पहली फर्स्ट यूएसपी पब्लिश हुई थी वो कब हुई थी, 1820 में, और इसका क्या नाम था, यूएसपी। उसके बाद में इसका जो फर्स्ट रिवीजन है, ये यहाँ पे जो फर्स्ट है वो रिवीजन को इंडिकेट कर रहा है। तो ये हर 10 साल पे यहाँ पे जो है पब्लिश होती थी, 1820 से लेकर के 1942 तक हर 10 साल पे ये सिंपली यहाँ पे पब्लिश हो रही थी। तो इसका जो दूसरा एडिशन आया वो 1830 में आया जो कि यूएसपी 1 था। तीसरा एडिशन अट्ठारह सौ, अ, हमारा चालीस में आया जिसका कि जो टाइटल था वो था यूएसपी 2। इस तरीके से ये यहाँ पे, अ, जो है 1942 तक हर 10 साल के इंटरवल पे पब्लिश हो रही थी। तो 1940 में जो यहाँ यूएसपी पब्लिश हुई थी उसका जो टाइटल था वो था यूएसपी 12। और इसका अगर आपसे कोई पूछता है कि ये कौन सा एडिशन है तो इसमें एक ऐड कर दीजिए, तो ये यूएसपी का त-, तेरहवां एडिशन था। उसके बाद में, अ, हम लोगों ने इस प्लेस पे इसके पहले भी बात किया कि 1942 से लेकर के 2000 तक जो यूएसपी का पब्लिकेशन हुआ वो हर 5 साल के इंटरवल पे स्टार्ट हो गया। तो अब जब 5 साल के इंटरवल पे स्टार्ट हुआ तो यहाँ पे जो, अ, जो 1940 में यूएसपी जो पब्लिश हुई थी वो थी यूएसपी 12। उसके बाद में हर 5 साल पे मतलब 1945 में जो पब्लिश हुई वो थी यूएसपी 13, 1950 में जो पब्लिश हुई वो थी यूएसपी वो जो 14 है वो थी। तो जब भी आप इसका एडिशन, अ, जब बात करेंगे तो एक को ऐड आपको करना होगा। तो यूएसपी 14 मतलब ये इसका 15वां एडिशन था। तो इस तरीके से हम लोगों ने बात किया कि 1975 तक जो यूएसपी थी जो कि यूएसपी 19 थी वो इंडिविजुअल सिंपली पब्लिश हुई थी। और 1975 में जो यूएसपी थी उसने नेशनल फार्मूलरीज को एक्वायर कर लिया। और जब इसने नेशनल फार्मूलरी को एक्वायर किया और उस समय जो नेशनल फार्मूलरी था उसका वो 15वां एडिशन था। तो इसका जो टाइटल क्या हो गया, जो 1980 में, अ, यूएसपी, अ, जो, अ, जो है पब्लिश हुई, जो कि फर्स्ट कंबाइंड यूएसपी और एनएफ थी, उसका टाइटल क्या था, यूएसपी 20 एनएफ 15। तो इसके बीच में कितने का गैप है, 5 का यहाँ पे गैप है। तो ये 5 का गैप हमेशा याद रखिएगा। तो इस तरीके से 2020 तक यूएसपी हर 5 साल के इंटरवल पे पब्लिश हो रही थी। तो इस तरीके से जो 2000 में यूएसपी पब्लिश हुई वो थी यूएसपी 24 एनएफ 19। उसके बाद में यहाँ पे 2000 के बाद में यूएसपी हर साल उसका पब्लिकेशन स्टार्ट हो गया। तो इस तरीके से हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो 2002 है उसमें जो हमारा USP है 2002 के बाद में ये यहाँ पे हर साल इसका पब्लिकेशन स्टार्ट हुआ। तो जो 2002 में पब्लिश हुई थी वो USP 25 NF 20 थी। उसके बाद में अगर हम लोग इस तरीके से देखें, उसके इस प्लेस पे अगर हम लोग 2005 में बात करते हैं तो ये क्या हो गया, USP 28 NF यहाँ 23 हो गया। 2010 में बात करते हैं तो फिर इसमें 5 ऐड कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, USP 33 NF 28 यहाँ पे हो जाएगा। फिर अगर हम लोग उसके बाद बात करते हैं हर 2015 में देखें तो USP 38 NF 33 हो गया। इस तरीके से अगर हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो जो 2010 में हमारी USP पब्लिश हुई थी वो थी USP 43 NF 38। और अगर हम लोग जो ये हमारा जो हमारा सिस्टम है उसमें देखें तो 2023 जो कि लेटेस्ट एडिशन ऑफ USP है वो है USP 46 NF 41। और अगर आप एग्ज़ाम में जाएंगे और 2024 में एग्ज़ाम देंगे और उस समय इसका जो जो अगला एडिशन है अगर पब्लिश हो जाएगा तो टेक्निकली कहें उसका टाइटल क्या होगा, तो वो क्या होगा, USP 47 NF 42 2024 में जो USP है उसका टाइटल होगा। तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। तो I think so United State Pharmacopoeia USP आप लोगों को समझ में आ गई होगी। इसका किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा इसको आप लोगों को याद रखना है कि स्टार्टिंग में उन्नीस सौ जो 1820 से लेके 1942 तक हर 10 साल पे ये पब्लिश होती थी। 1942 से 2000 तक ये हर 5 साल तक के इंटरवल पे ये पब्लिश होना स्टार्ट हुई और 2002 के बाद में हर एक साल, हर साल ये हमें पब्लिश होते हुए देखने को मिलती है। तो I think so जो USP है वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने B.Pharm D.Pharm का सपना साकार। Download the app now.